मोदी सरकार बेशक अर्थव्यवस्था में सुधार के लाख दावे कर रही हो, विकास का ढिंढोरा पीट रही हो, लेकिन गिरती GDP हकीकत बयां कर रही है और यही कारण है कि पूरा विपक्ष मोदी सरकार पर बरस रहा है। राजस्थान के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot के बाद अब उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav के तीखे शब्द बाण भी मोदी सरकार को घायल करने के लिए चलने लगे हैं। तो क्या कहा अखिलेश ने, आइए देखते हैं। 2024 तक भारत की अर्थव्यवस्था 5 ट्रिलियन डॉलर की हो जाएगी और देश दुनिया की चार शीर्ष अर्थव्यवस्थाओं में गिना जाएगा। ये वो दावा है जो बजट पेश करते हुए केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने संसद में किया था और उसके बाद केंद्रीय मंत्रियों ने इस दावे को हर मंच से बुलंद किया। यहाँ तक कि पीएम मोदी भी देश को 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनाने का दावा कर चुके हैं। कल तो गृह मंत्री Amit Shah ने भी एक कार्यक्रम में इस लक्ष्य को हासिल करने का संकल्प दोहराया। मगर इस लक्ष्य को हासिल कैसे किया जाएगा जब GDP वृद्धि दर लगातार गिरती जा रही है, जिसे लेकर अब समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने मोदी सरकार को आड़े हाथों लिया है। उन्होंने NoMoreBJP हैशटैग के साथ ट्वीट किया, भाजपा की सरकार आजाद भारत के इतिहास में कई ऐतिहासिक गिरावटों का कीर्तिमान स्थापित करके जाएगी। आर्थिक क्षेत्र में GDP की गिरावट, सामाजिक क्षेत्र में सौहार्द की गिरावट, राजनीति में सत्ताधारियों की नैतिकता की गिरावट व मानसिक क्षेत्र में उम्मीदवारों की गिरावट। Hashtag NoMoreBJP. आपको बता दें कि राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय ने वृद्धि दर संबंधी आंकड़े जारी किए हैं, जिसके मुताबिक जुलाई से सितंबर की दूसरे तिमाही में GDP वृद्धि दर घटकर 4.5% रह गई है, जिसे लेकर राजस्थान के मुख्यमंत्री Ashok Gehlot भी मोदी सरकार को आईना दिखा चुके हैं और अब Akhilesh Yadav ने भी मोदी सरकार पर कटाक्ष किया है। ऐसे में अब सरकार अर्थव्यवस्था को रफ्तार देने के लिए क्या कदम उठाती है और विपक्ष के तीरों से कैसे बचती है, ये देखना होगा। dblive की रिपोर्ट।